डियो श्रेंट्स वेलकम तो अल्डु मैं चैनल रिविजन क्लास रहे आमें आज डिसकोशन करीबा नाउन क्लाज़ेस आण रिलेटिव क्लाज़ेस यहाँ पुर्बरु जेयों सुभू चाप्टर रिविजन है ची जाद तुमें देखिना ओपर आई बटन ओपर क्लिक करीक ची शुब बीडियो देखिने और इस सुन्दर पीटेफ डाउनलोड करीवा पाई डेस्किप्सर ने लिंक दिया है ची लिंक परे क्लिक करी डाउनलोड करो स्टार्ट करीवा तुमें दिस्प्लेव पर देखिपाव तीबो नाउन क्लाज़ेस आन लेटिव लोजेस इटा और थात आन्सर कॉन पाई हेला तहार डेस्क्राइब कराया ची शुब इत्में माँ एक्स्प्लेण करू ना ही सेट 7B आव 7C मों डिस्केशन करी देवी ठीक ची तुमें नोट डाउनलोड कर लेहीं ये सुब सुन्दर भावरे पढ़ी पारीवा ठीक ची उम तुमें आउ नोट करी पारीवा करीशाल आपरे आंसर चेक करीवा येपों कहें की आंसर हेला तक मद्नतुमें एक्स्प्लानेटरी नोट्स रे चेक करी पारीवा ठीक ची बड़त वना में 7B रे चुब कुश्चिन आची तक डिस्केशन करीवा ओके चूज तो करेक्ट आंसर नमर वान The boy is my friend. He always gives me books. The combination of these two sentences will be theirs. देखा चार्टे अप्सन देची तो हमें combine करीवा The boy is my friend. से बड़ा कुटी मर सांगार ते He always gives me books. से सब बड़े मते पही दिये. ता हमें पढ़ीचे फास्ट क्लास बास्ट आगा में क्लास भुल दहरीवा एथिरे दो बड़े हुची नाउन फ्रेज बा अंटिस्टेंड बा एटा हुची रिलेटेर वाड. दो बड़े पाई अमरो second sentence रे ही लेखाईची. बुझी होची ना नाई दो बड़े अमरो सब्जेक्ट पाटर अची. आगवा में दो बड़े लेखीवा ता परे second sentence को आमें रिलेटिव प्रोनाउन लागे की लेखीवा ता ही अल्वेज गिप्स में बुग अची ही उठ्थेवा एबंग ता बद़रा में हू यूच करीवा. ठीक होची, हू रिफेवा अउंड़ पाललललो नस फ्रुभूच ऑलल्वेज गिप्स में बुग रुटोТак बुकियो घानिवा यूच के सब्सकिन dol은 दो जी? फू अल्वेज गिव्स में बुक्स तुरू एटा हूचि अमारो इटाइटाइटाइग लेटिव क्लोस इस इंफरमेशन मिलूची पुचुच एटा इटा इटाइटाइटाइटाइटाइटाइटीव क्लोस कॉरनो तुम भीटियो देख लेए जानी पधिवो नोटर मात एक्सलें कर आएची नावन दूड़ करिना, लेटर करिना मुपलावने, ठीक ची? आंशर शी ही हाव, वहु अल्वेज गीश्मी भी वूक्स इस माइ प्रेंट. सेमधि No. 2 the only question that drew everybody's attention is worth discussing which is the main clause in the sentence यति रहा main clause क्या आमें जानी चे main clause हुचि independent clause अब dependent clause हुचि आमारा subordinate clause सो subordinate clause आमे जानी पारी बा क्यमति इना subordinate रो स्टाट है ति वा जमति कि that drew everybody's attention यता आमारा हुचि subordinate clause सो जाहा बलिला the only question is worth discussing एटा होची हमरा मेन क्लाओ, so option D होची राइट अंशर, number 3 He wanted to know where I was going, which is the noun clause in the sentence एटा रे नाउन clause की, he wanted to know, एटा मेन क्लाओ, where I was going option C रिटा अची एटा ही हमरा नाउन क्लाओ, काहिं की ना हो यार रू आवाँ आची भी जोची, where I was going, एटा होची, noun clause, option C, number 4 In which one of the following sentences, the noun clause works as an opposition to a noun phrase आमें पढ़िचे नाउन clause रा पांचोडी फांचोडी फांचोण थाए, subject, object, complement, object of reposition, apposition to noun और pronoun So, कोटा हावो, A, B, C, D, तुमें option को चार्टा को भला आवरे पढ़िवो इबां, जानी पारिवो, जे option A, the question, why you are always late, has not yet been answered So, the question जेतू noun रहुची, so, noun बिसर्या में इस्टा information रहुची, so, A भड़ी आमें example दिखे आप ही दे, so, answer आप पोजिशन तो noun कोटा, option A आवसोब हावो, B, C, D, object, okay, B, subject, C, object, D, object, so, option A हावँची, apposition to noun और pronoun इस्टा आपरे वीटिवो लास्पोजन देखा, number 5 The man is my uncle, you borrowed his bicycle yesterday, आपको में combine करिवा, the combination of these two sentences will be count, लेखाई चाटा sentence, बजुची, तुमें पढ़िवा, केंद आमें करिवा, देखाऊ, the man is my uncle, you borrowed his bicycle, whose bicycle, the man's bicycle, okay, uncle's bicycle, जाहाब कोई परिवा, बजुची, number 5 आमें discussion करुची, so, Option A, B, C, D, तेखाऊ, देखाऊ, से करो जलोको जाहार 기분 Dummen Do bearded, तुमें दाहार आणे लो ऐखाल। बाग नहीं, एक-नहीं तैयो जहाः भशिओ, हूज भशिओ, चुँ अप्शन A हो बचीम तो मैन..?ूज वश बाइसकल यहू बढौडे येष्टरड़े। विसुनाइए, आकुछि के व्श हम्पाव नहीं। अप्शन A थिकुछ ऑचप़। बलावर पढ़िवा दूर्याव सेंटेंस एबंग जानिवा जेट लेटेड वाड़ हुची द म्यान जुड़ा की प्रेडिकेट पार्टर अची फार्ट सेंटेंस रो बामेन ग्लाच रो सांसर रव दो ए लाइक तौ म्यान हुँ हाजे स्माइलिंग फैजe नूम शीक्स आप्शन वी रही इता ओची आप़्ा अचै घ मैं हुऊ हाजे स्माइलिंग पेज बुचू जी number seven my suggestion is that you should try again which is the noun clause in the sentence because my suggestion is it a man close that like this is a sovereign clause that you should try again Pujoji etha option B rehi aji Bujoji makin kohuji answer number eight a student should always pay attention to what the teacher teaches noun clause you italics lekhaiji what the teacher teaches etha kona bho saja etha hava option C an object of a preposition dekha pay attention to to doubt a vasi chi preposition he answer abo object of prepositions okay bhaji ho chi na bhaji ho nipila ma ne so our answer madhyaan tumha ko ehthi diya hai chi tumhye check kari paribho okay seven B complete but taman seven C ame discussion kari ba tumhye monitor kari paribho okay bhoot easy a chi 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 tanshan nabar nahi similar parallel question diya hai chi practice pahin kohi dhu chi answer the problem is that we do not have any money yadhi dhammgho problem ho chi then liche dha hava hai mate comment kari ba okay so adhre main clause kie the main clause ho chi the problem is bhuji ucchi ahoja arojla se da sapondate clause number two the boy is a college student I share the room with him so our answer abo the boy with whom I share the room is a college student option A okay chashtha karo bhuji hapa hai yajali bhuji haji ho practice kara number three in which of the following sentences the noun clause works as an apposition to a noun phrase I will quote a apposition to a noun phrase function karichi noun clause ta so answer abo kon habo pilaman chashtha karo yes it is true option D it is true the man died in an accident uxchi that the man died to an accident bhuji haji fraa hi through first I have no objection to what you said object havo you should realize that i be object havo that pari shita komplement havo date habo apposition to noun iiiyanpievers a noun phrase it is true apposition to pronoun ko bhuji haji it is true I it k Clark long sta da a di dad that man died in an accident तर इटा आप एग्जाम्पल देच भाईर एबढ़ा में देखिले पुजी पारीबार सुति नमबर अप्शन दी नमबर फो तीचर से दात तर नेक्स द वाज अफलीडेए नाउन क्लोच किये नाँ परति वो द्याट लागीची चे याच हिस आपने टाउन क्लोच तर तर नेक्स देखिलेए अप्संद सिड़ेए तर में देखिलें ओसन लापसि D okay sorry option C which live in the neighborhood option C what you say is correct noun clause what you say is noun clause when you start it have a subject of his sentence option C okay number 7 my father loves to talk he is a teacher combine करिब my father what you say is non-definality clause what you say is teacher option B B my father who you say teacher loves to talk non-definality clause separate करिब बा comma द्वार पड़िचे वला आपर देखिवा बहिरे अच्छी so number 7 B 8 to seek we are delighted florist night angle nosed them combine करिब so answer बाप्सण D the seek whom जहाक्कू बजेवायथी नोष्ट दे मचिना सेमाननको jahaक्कू florist night angle nosed we are delighted the seek जेतू noun phrase antistoryan starting रपाष्ची यवड़े आमे करिथे ले okay answer बाप्सण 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 second class the seek whom florist night angle nosed we are delighted option D so राप्सर मध्यू तमे चेक करी परिवो okay next अमे अर्भा अर्बाप्सण करीबा next class बाप्सरे समस्टे देखिला मिश्टार बालाइक दिवा thanks for watching this video God bless you keep watching my channel and don't forget to share the video with your friends thank you